नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। और आज अपने जो है ITI FIRST YEAR के जो एग्ज़ाम चल रहे हैं उसके अंदर जो है आपके सीबीटी एग्ज़ाम जो 18 मार्च को हुआ है उसके अंदर जो आपके क्वेश्चन आंसर आए हुए हैं, जो स्टूडेंट ने हमें भेजे हैं उनमें से कुछ एक क्वेश्चन जो है 20 हमने उठाए हैं और 20 के जो आंसर है वो हम लोग इस वीडियो के अंदर सॉल्व करके देखते हैं कि इसके जो सही आंसर है वो सही आंसर क्या रहेंगे। और पेपर जो है उस पेपर के अंदर मैं पीछे भी बता चुका हूँ कि आगे आने वाले जो पेपर रहेंगे उनमें से भी इनमें से क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेस रहते हैं, तो क्वेश्चन आगे रिपीट हो सकते हैं, इसलिए वीडियो जो है उसको ज़रूर अंत तक देखिएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है वो पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, विद्युत अपघटन के दौरान एकत्रित द्रव्यमान की गणना करने का सूत्र क्या है। यहाँ पर जो है आपको विद्युत अपघटन के दौरान एकत्रित द्रव्यमान की गणना करने का सूत्र पूछा गया है, यानी कि इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट विद्युत रासायनिक तुल्यांक का सूत्र पूछा गया है। तो विद्युत रासायनिक तुल्यांक का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, एम बराबर जेड आई टी जो है विद्युत रासायनिक तुल्यांक का आपका सूत्र होता है। जिन बच्चों ने एम बराबर जेड आई टी किया है उनका जो आंसर है वो सही रहेगा और इसके जो नंबर है वो आपको पूरे मिलेंगे दोस्तों। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है, तो दूसरे क्वेश्चन के अंदर दिया गया है क्रिम्पिंग से क्या फ़ायदा है, क्रिम्पिंग से क्या फ़ायदा है। तो इसके अंदर जो है ऑप्शन आपको दिए गए हैं कि ढीले संयोजनों को टालता है, ना आसान ना बदलना, उसके बाद में साफ सुथरा रूप देता है, उसके बाद में बाहर धारा कम करता है। ये आपको जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये चार ऑप्शन जो आपको दिए गए हैं इनमें से आपका सही जो आंसर रहेगा वो आपके ढीले संयोजनों को टालता है। ये आपका जो क्रिम्पिंग टूल जो होता है उस क्रिम्पिंग टूल से हम लोग क्या करते हैं, तो क्रिम्पिंग टूल से हम लोग जो है जो आपके लग्स लगाते हैं, लग्स लगाते हैं ताकि आपके जो कनेक्शन है, जो जॉइंट लगाते हैं वो जॉइंट आपके ढीले ना रहे, इसके लिए जो है लग्स लगाते हैं क्रिम्पिंग टूल से। वही जो क्वेश्चन है वहाँ से उठा है। तो इसका जो सही आंसर क्या रहेगा, तो ढीले संयोजनों को टालना जो है इसका सही आंसर रहेगा। उसके बाद में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है एकल चरण ऊर्जा मीटर में कौन सा विद्युत प्रभाव पर काम करता है। आपका सिंगल फेज एनर्जी मीटर जो है विद्युत धारा के कौन से इफेक्ट के ऊपर काम करता है, ये आपको जो है यहाँ पर कमेंट करना था। इसके अंदर जो है आपने अगर किया है तो देख लीजिए इसका आंसर सही क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा कि ये जो है आपका इंडक्शन इफेक्ट के ऊपर, विद्युत धारा के प्रेरण प्रभाव के ऊपर काम करता है। इसमें आपको रासायनिक प्रभाव, स्थिर विद्युत प्रभाव, उष्मीय प्रभाव भी ऑप्शन में दिए गए हैं, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो होगा इंडक्शन इफेक्ट, यानी कि प्रेरण प्रभाव। अभी देखते हैं अगला जो प्रश्न रहेगा वो अगला प्रश्न क्या है, कौन सी युक्ति धूप को विद्युत ऊर्जा में बदलती है? कौन सी युक्ति धूप को विद्युत ऊर्जा में बदलती है? ये आपका जो है आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर अभी अपने देखते हैं कि इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा। तो इसके अंदर आपको ऑप्शन में दिए गए हैं photovoltaic cell, light emitting diode, liquid crystal display, light depend resistance. ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, यानी कि आपको पहला दिया गया वोल्टाइक सेल दिया गया है, दूसरा आपको दिया गया है एलईडी लाइट इमिटिंग डायोड बोला गया है, उसके बाद में लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले यानी कि एलसीडी दिया गया है, उसके बाद में एलडीआर दिया गया है लाइट डिपेंड रेजिस्टेंस। लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो आपका सेल चैप्टर में से आया हुआ है वोल्टाइक सेल। तो वोल्टाइक जो सेल होता है आपका, वो आपका धूप ऊर्जा जो होती है, यानी कि आपकी जो सोलर सेल के बोल सकते हैं या फिर सौर ऊर्जा जो होती है उसको विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करके हमें वोल्टाइक सेल जो होता है वो देता है फोटोवोल्टाइक सेल। इसका जो सही आंसर होगा, जिन बच्चों ने किया है उनका ये आंसर सही रहेगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर जो है आपको जूल के नियम के अनुसार उत्पन्न गर्मी की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है, ये आपका जो है सातवां प्रश्न है। तो इसके अंदर जो आपका क्या पूछा गया है, तो आपसे पूछा गया है कि H बराबर जो है इसका फॉर्मूला जो होता है, हीट का जो फॉर्मूला है वो आपसे पूछा गया है कि जो उत्पन्न होने वाली जो गर्मी है उसको किस सूत्र के द्वारा निकाला जाएगा। तो H बराबर क्या होता है आपका, तो आई स्क्वायर आर टी होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है। तो आई स्क्वायर आर टी आपका जो है यहाँ पर किस जो है आंसर के अंदर दिया गया है, तो इसके अंदर आपका जो सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन के अंदर आपको दिया गया है कि एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी। तो इसका जो सही आंसर होगा आपका, सही आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन, यानी कि एच बराबर आई स्क्वायर आर टी। अब इसके बाद में अपने देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया कि खाद्य मिक्सर में किस प्रकार की एसी सिंगल फेज मोटर का उपयोग किया जाता है, यानी कि आपका जो मिक्सर ग्राइंडर होता है उसके अंदर कौन सी मोटर यूज होती है। तो ये बहुत ही बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो इसके अंदर जो आपकी यूनिवर्सल मोटर जो होती है, सार्वभौमिक मोटर जो बोल सकते हैं, यूनिवर्सल मोटर जो होती है वो आपकी उपयोग की जाती है मिक्सर ग्राइंडर के अंदर। मिक्सर ग्राइंडर के अंदर इसको अपने एसी डीसी मोटर भी बोल सकते हैं, सार्वभौमिक मोटर या यूनिवर्सल मोटर भी बोल सकते हैं। ये दोनों सप्लाई के ऊपर आपकी चल सकती है। तो ये आपका जो है आठवां प्रश्न था। इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि कौन सी विधि में बैटरी को कम धारा पर लंबे समय तक आवेशित किया जाता है।
कहने का मतलब क्या है कि आपकी जो बैटरी चार्जिंग की जो विधियाँ हैं वो मैंने आपको पीछे का जो चैप्टर है वो करवाया था, उसके अंदर आपको जो मैंने विधियाँ करवाई थी उसमें से ये क्वेश्चन आया हुआ है। अगर आपने सेल और बैटरी चैप्टर नहीं देखा है तो उसकी वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसमें ये करवाया हुआ है बैटरी चार्जिंग की विधियाँ भी। तो अभी इसमें जो है आपसे क्या पूछा गया है, तो बैटरी जो है उसको थोड़ी थोड़ी मान की धारा देकर लंबे टाइम तक जो है हम लोग चार्ज करते हैं, यह है कौन सी विधि के अंतर्गत आता है। तो इसके अंदर ऑप्शन आपको दिए गए हैं नियत धारा विधि, नियत विभव विधि, दिष्टकारी विधि, ट्रिकल चार्जिंग विधि। तो ये आपको जो है चार विधियों के ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो सही आंसर क्या रहेगा, तो आपका ट्रिकल चार्जिंग विधि जो है इसका सही आंसर रहेगा। तो इसके अंदर आपका डी ऑप्शन जिन बच्चों ने किया है तो उनका आंसर ये सही रहेगा। अब अपने बात करते हैं कि इसके अंदर जो सप्लाई होती है वो अपने कितनी देते हैं। तो कुल जो इसकी चार्जिंग की जो लिमिट होती है उसका दो से तीन परसेंट अपने जो है सप्लाई देकर, यानी कि दो से तीन परसेंट सप्लाई देकर अपने जो है अगर चार्ज करते हैं तो उसको अपने क्या बोलते हैं, ट्रिकल चार्जिंग विधि। यानी कि जैसे कोई जो है अपनी बैटरी है उसकी रेटिंग है आपकी, जैसे माना कि पाँच एम्पियर रेटिंग है, पाँच एम्पियर रेटिंग है, तो पाँच एम्पियर का आपका तीन से चार परसेंट, पाँच से एम्पियर का दो से तीन परसेंट जो है सप्लाई देकर अगर बैटरी को चार्ज करते हैं तो वो कौन सी विधि कहलाएगी, ट्रिकल चार्जिंग विधि कहलाएगी। और ये विधि क्यों यूज़ करते हैं अपने, तो ये विधि जो होती है आपकी, ये आपकी यूज़ की जाती है जब अपनी जो बैटरी होती है वो लंबे टाइम तक बंद पड़ी होती है। यानी कि एक दोष भी जो है मैंने करवाए थे, जब हम अपनी बैटरी है वो लंबे टाइम से बंद पड़ी होती है, यानी कि उसके अंदर आपकी हार्ड सल्फेशन का दोष आ जाता है। जब हार्ड सल्फेशन का दोष आ जाता है, दृढ़ गंधक, तो, तो उस कंडीशन के अंदर हम लोग जो है बैटरी को ट्रिकल चार्जिंग विधि के द्वारा चार्ज करते हैं। ये जो है आपका नौवां क्वेश्चन था। इसके बाद में देखते हैं दसवां क्वेश्चन। तो दसवें क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है, तो ट्रांसफार्मर में लेमिनेटेड कोर का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है। ट्रांसफार्मर में लेमिनेटेड कोर का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है, ये आपका जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन आपको क्या दिए गए हैं, हिस्टेरिसिस हानि को कम करना, यांत्रिक हानि को कम करना, भंवर धारा हानि को कम करना, ताम्र हानि को कम करना। यानी कि ये जो आपकी लेमिनेटेड है ट्रांसफार्मर की कोर को क्यों किया जाता है, ये आपको पूछा गया। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो सही आंसर रहेगा आपका भंवर धारा हानि, यानी कि एडी करंट जो लॉस होता है उसको कम करने के लिए पत्तियों को लेमिनेटेड किया जाता है। अब बात आ जाए, दो चीज़ें होती है, एक तो पत्तियों को लेमिनेटेड किया जाता है, दूसरा सिलिकॉन स्टील की मात्रा मिलाई जाती है। तो अगर पेपर में क्वेश्चन आता कि सिलिकॉन स्टील की मात्रा किस लिए मिलाई जाती है, अगर पेपर में ये क्वेश्चन होता सिलिकॉन स्टील की मात्रा किस लिए मिलाई जाती है, तो इसका जो सही आंसर होता हिस्टेरिसिस हानि को कम करने के लिए उसके अंदर जो है सिलिकॉन की मात्रा मिलाई जाती है। और अगर बात आ जाती कि पट्टियों को लेमिनेटेड क्यों किया जाता है, तो उस कंडीशन में एडी करंट लॉस या भंवर धारा हानि को कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है ट्रांसफार्मर से अधिकतम दक्षता प्राप्त करने के लिए क्या शर्त है, यानी कि ट्रांसफार्मर जो है वो आपका कब जो है सबसे अधिकतम एफिशिएंसी के ऊपर काम करेगा, इसकी शर्त क्या है। तो इसकी शर्त जो रहेगी वो क्या रहेगी, इसका सही आंसर क्या रहेगा, तो इसका रहेगा कॉपर लॉस बराबर होंगे जब आयरन लॉस के, यानी कि आयरन लॉस और कॉपर लॉस जब बराबर होंगे तो उस टाइम आपका जो ट्रांसफार्मर होता है वो ट्रांसफार्मर अधिकतम दक्षता के ऊपर काम करता है, ट्रांसफार्मर सबसे अधिक एफिशिएंसी के ऊपर काम करता है। तो इसका जो है सही आंसर रहेगा ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता की शर्त क्या है, तो कॉपर लॉस बराबर आयरन लॉस होंगे। तो अगर ये ऑप्शन में ना होकर अगर दिया होता स्थिर हानियाँ बराबर होता है परिवर्तित हानियों के, यानी कि स्थिर हानियाँ बराबर परिवर्तित हानियाँ यानी कि फिक्स लॉस होंगे वेरिएबल लॉस के बराबर, तो उस कंडीशन में भी आपका जो मशीन होगी वो आपका अधिकतम दक्षता के ऊपर काम करेगी। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो इसमें आपको दिया गया है बैटरी में वोल्टेज की चार्जिंग स्थिति जांच करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो बैटरी की जो वोल्टेज है उसकी चार्जिंग स्थिति आपको जांच करनी है, तो नीचे दिए गए ऑप्शन है कि इनमें से किसका उपयोग करते हैं। तो हाइड्रोमीटर का उपयोग करते हैं, उच्च दर निरावेशन टेस्टर का उपयोग करते हैं, मल्टीमीटर का उपयोग करते हैं, वोल्टमीटर का उपयोग करते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा, सही आंसर रहेगा high rate discharge cell tester जो होता है उसका उपयोग करके अपने जो बैटरी होती है उस बैटरी की जो वोल्टेज स्थिति होती है उसकी चार्जिंग स्थिति का जांच करते हैं। अगर पेपर में आपको दिया होता कि बैटरी की स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी कि अपेक्षित घनत्व को जांच करनी है तो इसका जो आंसर होता वो हाइड्रोमीटर होता। हाइड्रोमीटर के द्वारा भी बैटरी की चार्जिंग स्थिति मापते हैं, लेकिन उसका जो है अपेक्षित घनत्व माप कर अपनी बैटरी की चार्जिंग स्थिति मापते हैं। लेकिन अगर वोल्टेज के द्वारा अपनी चार्जिंग स्थिति मापनी है तो high rate discharge cell tester का उपयोग किया जाएगा। ये दोनों के दोनों जो क्वेश्चन है ये पेपर में आने वाले हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद में अपने देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है सीसा अम्ल बैटरी में बकलिंग दोष का क्या प्रभाव पड़ता है। आपकी लेड एसिड बैटरी में अगर बकलिंग दोष हो गया है तो उसके कारण क्या होगा। तो इसके द्वारा आपको ऑप्शन के अंदर दिए गए हैं आंतरिक प्रतिरोध में वृद्धि होगी, इलेक्ट्रोड के मुड़ जाने, उसके बाद में विद्युत अपघटन की शक्ति का कम हो जाना, उसके बाद में इलेक्ट्रोडों के मध्य लघु पतन यानी कि शॉर्ट सर्किट जो है अपने जो इलेक्ट्रोड है वो शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो सही आंसर होता है आपका कि इलेक्ट्रोड जो होते हैं वो आपके मुड़ जाते हैं, यानी कि आपकी बकलिंग दोष के अंदर होता क्या है सबसे पहले, तो बकलिंग दोष के अंदर आपका बैटरी जो होती है बैटरी फूल जाती है। तो मैं पहले ही आपको जो है सेल चैप्टर के अंदर बता चुका हूँ चारों के चारों दोष, चाहे आपका कोरोजन हो, हार्ड सल्फेशन हो, सेडिमेंटेशन हो या बकलिंग हो। तो बकलिंग के अंदर क्या होता है, तो बैटरी जो होती है वो फूल जाती है। तो बैटरी फूल गई है, इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रोड जो है वो मुड़ गए हैं, इसी के कारण आपकी जो बैटरी है वो फूल गई है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो सही आंसर रहेगा बी ऑप्शन। अब इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है एक डायग्राम और पूछा गया कि ये जो डायग्राम है इसको आप क्या बोलोगे, वायरिंग आरेख बोलोगे, स्थापना योजना बोलोगे, परिपथ आरेख बोलोगे, लेआउट आरेख बोलोगे। तो क्या आप इसको बोलोगे? ये एक डायग्राम दिया गया आपको, सिंपल है, जो है सीढ़ियों की वायरिंग का डायग्राम है। तो इसको जो है आप क्या बोलोगे, तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका होगा सर्किट डायग्राम, यानी कि आप इसको क्या बोलोगे, सर्किट डायग्राम बोलोगे, ना कि वायरिंग आरेख बोलोगे या फिर लेआउट आरेख बोलोगे या स्थापना योजना बोलोगे। इसका जो सही आंसर होगा सर्किट डायग्राम। जिस बच्चों ने किया है उनका ये आंसर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज के लिए फ्यूजिंग फैक्टर क्या है? फ्यूजिंग फैक्टर का मान पूछा गया है कि आपको एक तार जो है उसको बांधना है फ्यूज तार को, तो उसका फ्यूजिंग फैक्टर का मान कितना होता है। तो फ्यूजिंग फैक्टर का मान जो है फ्यूज चैप्टर आपका हुआ नहीं है, लेकिन इसका जो मान है ये होता है एक पॉइंट एक एक। अब इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है बैटरी की क्षमता कैसे बताई जाती है। तो बैटरी की जो क्षमता होती है उसको एम्पियर हावर में बताया जाता है, ना कि वोल्ट में, वाट में या फिर किलो वोल्ट में या फिर वोल्ट एम्पियर में। एम्पियर घंटा यानी कि ए एच में या डब्ल्यू एच, वाट हावर दक्षता या एम्पियर हावर दक्षता अपने बोलते हैं। बैटरी की जो क्षमता होती है एम्पियर हावर में बताई जाती है। जैसे आपने देखा होगा मोबाइल वगैरह की बैटरी के ऊपर लिखा होता है M A H, M A H यानी कि ए एच जो आ रहा है वो आपका एम्पियर हावर ही है। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया तांबे के फ्यूज तार पर टिन कोडिंग का क्या उद्देश्य है। यानी कि जो आपका तांबे का अगर एक फ्यूज तार है तो उसके ऊपर टिन आलेपित कर देते हैं। टिन आलेपित करने का क्या उद्देश्य है? फ्यूजिंग गुणांक में वृद्धि करने, तांबे के तार का ऑक्सीकरण रोकना, उच्च तापमान सहना, यांत्रिक शक्ति में वृद्धि करना। इनमें से किस कारण से आप जो है टिन आलेपित जो है तांबे के तार को करते हो? तो इसका जो सही आंसर रहेगा, सही आंसर रहेगा तांबे के तार में जो है ऑक्सीकरण ना हो, यानी कि तांबे का जो तार है वो ऑक्सीकृत ना हो, इसके लिए आपका जो है इसको टिन आलेपित किया जाता है। इसका सही आंसर रहेगा बी ऑप्शन। अब इसके बाद में अपने देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है, ई एल सी बी का क्या उद्देश्य है, यानी कि आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया ई एल सी बी का क्या उद्देश्य है। पहला ऑप्शन आपको दिया गया परिपथ में दोष खोजना, अवशेष धारा को देखना, अति बार से उपकरण की सुरक्षा करना या शॉर्ट सर्किट से उपकरण की सुरक्षा करना, यानी कि ओवरलोड से सुरक्षा करना, शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा करना या फिर फॉल्ट ढूंढना या फिर रेजिडुअल करंट जो है उसको देखना। इनमें से कौन सा काम जो होता है वो आपका करता है। तो इसके अंदर अगर आपको फुल फॉर्म याद है तो ई एल सी बी का पहले तो पूरा नाम तो अर्थ लिखे सर्किट ब्रेकर, उसके बाद में ई एल सी बी कितने एम्पियर के ऊपर प्रचालित होती है आपकी, तो 100 मिली एम्पियर के ऊपर प्रचालित होती है। अब इसके अलावा इसके अंदर और कौन से क्वेश्चन बनते हैं, तो इसके अंदर बनते हैं कि ई एल सी बी का सुधरा हुआ रूप क्या है। तो ई एल सी बी का जो सुधरा हुआ रूप है वो आपका क्या है, तो आर सी सी बी है। इसके अंदर जो है अब इस प्रश्न की बात करते हैं कि ई एल सी बी का उद्देश्य क्या है। तो ई एल सी बी किस लिए यूज होती है, तो earth leakage circuit breaker, earth जो होती है उसके अंदर अपनी सुरक्षा करने के लिए। तो ई एल सी बी का सुधरा हुआ रूप क्या था, रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर। तो यहाँ पर रेजिडुअल करंट का सीधा ऑप्शन आपको दिया गया, यानी कि अवशेष धारा को देखने का काम भी ई एल सी बी करती है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर रहेगा वो सही आंसर क्या रहेगा कि अवशेष धारा को देखना। तो ये आपका जो है यहाँ पर इसका सही आंसर रहेगा। उसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है कि एस डब्ल्यू जी से तार का आकार मापने की परास क्या है, यानी कि एस डब्ल्यू जी से अपने जो है तार जो होती है उसको कितने जो है एस डब्ल्यू जी से कितने एस डब्ल्यू जी तक मापते हैं, तो 0 से लेकर 36 तक जो होती है उसके अंदर आपके नंबर्स लगे होते हैं। 0 से लेकर 36 एस डब्ल्यू जी तक के तार अपने S W G wire gauge, standard wire gauge से माप सकते हैं। तो ये जो आपका क्वेश्चन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया गया है अर्थिंग के प्रतिरोध को कैसे कम किया जा सकता है। अर्थिंग के प्रतिरोध को कैसे कम किया जा सकता है, तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं अर्थिंग के लिए गड्ढे की गहराई कम करके, इलेक्ट्रोड की लंबाई बढ़ाकर, दोहरी अर्थिंग प्रदान करके, इलेक्ट्रोड की लंबाई घटाकर। तो देखिए कि इसके अंदर जो है वो आपके ऑप्शन आपको दिए गए हैं अर्थिंग के लिए गड्ढे की गहराई कम करके। तो अगर गड्ढा कम गहरा होगा तो उस टाइम नमी कम होगी, तो इसका जो प्रतिरोध होगा वो कम नहीं होगा, बढ़ जाएगा। तो ये ऑप्शन पहला जो आपका वो आपका नहीं हो सकता, पहला ऑप्शन आपका गलत। उसके बाद में दूसरा आपका ऑप्शन दिया गया है इलेक्ट्रोड की लंबाई बढ़ाकर। तो अगर इलेक्ट्रोड की लंबाई बढ़ाएंगे तो हो सकता है कि जो उसकी लंबाई है वो बढ़ने के कारण जो है आपकी जो इलेक्ट्रोड है वो गहराई के अंदर अगर स्थापित करते हैं फिर तो ये ऑप्शन हो सकता है, नहीं तो ये ऑप्शन नहीं होगा। अब इसके बाद में तीसरा ऑप्शन आपको किया दोहरी अर्थिंग प्रदान करके। तो दोहरी अर्थिंग यानी कि डबल अर्थिंग अगर अपने लगाते हैं तो अपने प्रतिरोध जो है उसका कम कर सकते हैं। उसके बाद में तीसरा ऑप्शन हो गया। उसके बाद चौथा ऑप्शन इलेक्ट्रोड की लंबाई घटाकर। तो इलेक्ट्रोड की अगर लंबाई घटाएंगे तो ये ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो इन दोनों में से हो सकता है, लेकिन ये जो है पूरा का पूरा एक्यूरेट माना जाएगा क्योंकि डबल अर्थिंग के द्वारा जो है वो आप अर्थिंग की जो प्रतिरोध है उसका आधा बिल्कुल कर सकते हो आप। इसके लिए अपने जो ये ऑप्शन है बिल्कुल सही माना जाएगा। अब इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है, आई ई नियमों के अनुसार पावर उप परिपथ के लिए अधिकतम अनुमेय भार क्या है। यानी कि आपको जो है पावर सर्किट के लिए लोड बताना है कि पावर सर्किट के लिए लोड कितना हो सकता है। तो पावर सर्किट के लिए जो लोड होता है वो आपका 3000 वाट का लोड होता है। और अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाता कि लाइट एंड फैन सर्किट के अंदर कितना होना चाहिए, तो लाइट एंड फैन सर्किट के अंदर 800 वाट आपका लोड होना चाहिए। ये बी प्रश्न आपका पूछा जा सकता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि ट्रांसफार्मर कोर में सिलिकॉन स्टील की जो संरचना होती है उसके अंदर स्टील और सिलिकॉन की मात्रा जो होती है वो कितनी कितनी आपकी होती है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके अंदर आपका जो है क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा, तो इसके अंदर आपकी जो है सतानवे परसेंट स्टील होता है और तीन परसेंट जो होता है वो आपका सिलिकॉन की मात्रा मिलाई जाती है। तो सिलिकॉन स्टील के अंदर जो है सतानवे परसेंट स्टील और तीन परसेंट सिलिकॉन की मात्रा मिलाई जाती है। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पर इसका सही रहेगा। इसके अंदर जो है आपको ये जो है ट्रांसफार्मर चैप्टर, इसके अंदर से आपने देखा होगा बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। तो मशीनें जो है वो आपके एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं। आपके कोई भी एग्ज़ाम जो होते हैं, चाहे कॉम्पिटिटिव के एग्ज़ाम हो चाहे आपके iti के एग्ज़ाम हो, तो मशीनें जो चैप्टर है वो आपके पूरे के पूरे तैयार होने चाहिए। तो अभी जो है आपने सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो देख लिए हैं। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक, कमेंट और शेयर करके ज़रूर बताएं। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ में जो बेल आइकन आपको दिया गया है ये बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली जो वीडियोज़ रहेगी उनके सब नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे जल्दी से जल्दी। और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है, और अच्छी लगी है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये जो वीडियो है ये आप अगर शेयर करोगे तो बाकी जो स्टूडेंट होंगे उन बाकी स्टूडेंट को भी बेनिफिट इनका होता रहेगा। और जो आपको नंबर दिया गया है नीचे व्हाट्सअप, उस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर आपके भी पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को हमें ज़रूर भेजें ताकि जो स्टूडेंट है उन स्टूडेंट को इसका बेनिफिट हो सके।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।